जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। जो बॉलीवुड सुशांत सिंह राजपूत के केस में एकदम चुप बैठा हुआ था, जैसे उसके कानों तक आवाज़ ही नहीं पहुंच रही है, वो Aryan Khan के मामले में काफ़ी खुल के बोल रहा है। कोई बुराई नहीं है, कम से कम इससे एक बात तो सिद्ध होती है कि भाई इंसान अपने फ़ायदे के लिए अपने आप को मतलब रंग अपना बदल सकता है, गिरगिट टाइप की जो इसकी हरकत होती है वो चीज़ दिखी जाती है। क्योंकि कई सारे ऐसे पहलू हैं जो कि सुशांत सिंह राजपूत और इस मामले में एक जैसे दिखाई दे रहे हैं। जैसे इम्तियाज़ खत्री, ये एक ऐसा नाम निकल कर सामने आया जिसके कि ऊपर एनसीबी ने सुशांत सिंह राजपूत के मामले में भी कार्रवाई करी थी और आज भी उनके घर और ऑफिस के ऊपर छापे पड़े हैं। तो ये सब चीज़ें, लेकिन बॉलीवुड जिस प्रकार से सपोर्ट में सामने आ रहा है वो वाकई में काफ़ी अच्छा है, जो कि हमको दिखाता है कि किस प्रकार से लोग अपनों के बचाव के लिए सामने खड़े हो जाते हैं। बहुत अच्छी बात है। अब इन सभी चीज़ों के बीच में कई लोगों के रिएक्शन सामने आ रहे हैं। इसमें sonu Sood का भी रिएक्शन सामने आया है आर्यन की गिरफ्तारी को लेकर। अब इसमें उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया है। अब ये किस बारे में बोल रहे हैं ये हमको अभी करंट सिचुएशन को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि हो सकता है ये आर्यन के लिए हो, लेकिन ये भी पॉसिबल है कि इनके ऊपर जो IT department की रेड पड़ी थी उसके कारण भी हो। तो सोनू अपने ट्वीट में लिखते हैं, कानून अपना समय लेगा, लेकिन इस दौरान इंसानियत और आत्मा पर से जो पर्दा उठता उठा है वो हमेशा आपके चरित्र का प्रणाम प्रमाण पत्र रहेगा। कल फिर एक नई सुबह होगी, बस हौसला बुलंद रखिए। यहाँ पर इन्होंने किसी का नाम नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पर चरित्र के बारे में, प्रमाण पत्र के बारे में जो बात हो रही है वो देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि एक ही शख्स के बारे में है। अब लेकिन इसके ऊपर लोगों ने मिली जुली प्रतिक्रिया दी है sonu Sood को लेकर। किसी ने अच्छा भी कहा है, किसी ने बुरा भी कहा है, किसी ने भयंकर लताड़ा भी है। तो ज़रा उन्हीं Twitter रिएक्शन की तरफ हम लोग देख लेते हैं कि लोग यहाँ पर क्या कह रहे हैं। सबसे पहले तो दीपक किशोर लिखते हैं कि तुम बॉलीवुड के एक्टर नाली के की, कीड़े हो और हमेशा रहोगे। साले देखो जाके जैकी चैन के बेटे के बारे में, उसका बेटा ड्रग्स लेते हुए धराया था तो जैकी चैन उसके साथ क्या किया, और जो जाके देखो, हमें पता है कि तुम ये सब ट्वीट नहीं करोगे तो तुम from this time you lost my respect. यहाँ पर ये जैकी चैन भाई साहब का एग्जाम्पल देते हुए दिख रहे हैं। दिलीप कुमार ने लिखा है कि आपको थोड़ा सही करता हूँ, आपके चेहरे और बॉलीवुड के चेहरे से जो पर्दा उठा है वो सदियों तक आप और आपके जमात का चरित्र प्रमाण पत्र रहेगा। याद रखिए, समय का पहिया अब घूम चुका है, अब वो सब होगा जो सही होगा। ब्रजेश पांडे लिखते हैं, मोदी जी के नेतृत्व वाली भाजपा के अलावा सब बुरे ही हैं, जो इंसान कहने के लायक भी नहीं, जिसको भी देखो वो लोग आ, वो लोभ और स्वार्थ से ऊपर उठकर सोचा ही नहीं पा सोच ही नहीं पाता। मोदी योगी उदाहरण है। आ, इनके परिवार के सदस्य जो काम का पहले करते थे वही काम आज भी करते हैं और ऑटो से चलते हैं। अब यहाँ पर हम लोग ये भी कह सकते हैं कि भैया अमित शाह के बेटे जय शाह बीसीसीआई के सेक्रेटरी बनकर बैठे हुए हैं, तो वो कैसे बनकर बैठे हुए हैं। बहरहाल सचिन लिखते हैं कि सही कहा, कानून अपना समय लेगा। इस दौरान जो बॉलीवुड में है उनकी इंसानियत और आत्मा में जो पर्दा पड़ा है वो कब उठेगा? कब तक इसी प्रकार समर्थन करते रहेंगे? सही को सही और गलत को गलत कहने का कब साहस करेंगे? कल फिर नई सुबह होगी, कोई तो होगा जो हौसला बुलंद करके आवाज़ उठाएगा, कोई नहीं उठाएगा, सबको अपनी रोटियां सेकनी है यहाँ पे। नवरत्न चौधरी लिखते हैं, जो लोग इन्हें हीरो मानते हैं, किंग खान ये हीरो नहीं, समाज का सबसे बाप रे गिरे हुए इंसान हैं जो आने वाली पीढ़ी का बेड़ा गर्क करने पर तुले हुए हैं। ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। सोनू सर और अक्षय कुमार सर ग्रेट हैं। जय हिंद, इंडियन आर्मी, इंकलाब जिंदाबाद। हरीश लिखते हैं, एक सुशांत सिंह राजपूत की मृत्यु ने बॉलीवुड के भांडों की वोट लगा डाली। सुशांत सिंह राजपूत के लिए सारे बॉलीवुड वाले खामोश रहे, मगर अपने बिरादरी एक चर्ची के लिए सब एक होगा। सुशांत सिंह राजपूत आप नहीं रहे तो इन बॉलीवुड वालों का भी अहंकार चूर चूर हो जाएगा। हमारे हीरो, हमारे देश के वीर जवान। सचिन लिखते हैं कि बेटे को गांजा भांग पिलाओ, दूसरे के मदद के नाम पर पीआर टीम लगाकर खुद के चरित्र चमकाओ, फिर मसीहा नाम से ग्रंथ लिखवाकर भाई sonu sood जी इतना कुछ कैसे कर लेते हो? दूसरे ज्ञानी बाबा बनने के चक्कर में तो नहीं हो या फिर तैयारी में लगे हुए हो? People are so desperate to prove Aryan Khan guilty. When these same people will go through such kind of situation, then they will know that during such difficult time and even being innocent, if someone tries to frame you and prove you guilty, then how important mental uh, support is. Ambedkar इसके ऊपर लिखते हैं कि भाई आजकल के दौर में कानून सिर्फ गरीब और मजदूर आशय व्यक्तियों के लिए है, ना कि किसी नेता मंत्री के लिए। प्रेम भरा कि इस दुनिया में अब ऐसा लगता है जैसे कि एक इंसान ही दूसरे इंसान का दुश्मन बन चुका है, लेकिन हमें धैर्य रखना है और नफरत फैलाने वाले लोगों के खिलाफ एकजुट होकर लड़ना है। इसके आगे राजीव लिखते हैं, बॉलीवुड को नशे से बचाने के लिए कोई ज्ञान नहीं देना, दूसरों पर उंगली उठाने से पहले अपने घर को ठीक कर लीजिए महात्मा जी। वो ऐसा तो खैर अब जया जी के बारे में भी काफ़ी लोग बोल रहे हैं। गुंजा लिखते हैं, sonu sood कानून तो अपना काम करेगा ही, पर आप बताइए कि आप केजरीवाल से मिलके क्या करने वाले हैं? केजरीवाल वाला अन्ना हजारे के आंदोलन में खेल रहे थे और आप देश के साथ खेलना चाहते हैं, वो होगा नहीं। कोरोना के नाम पर आप, आप आपने को अच्छा दिखा रहे हैं, लोग बेवकूफ़ नहीं हैं, सब समझते हैं। इस तरीके से लोग जो है इनके लेकर रिएक्ट कर रहे हैं, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि बॉलीवुड एक तरफ तो लोगों की खुद ही इमेज बनाता है, मतलब हम देखते हैं कि बॉलीवुड में किस प्रकार से बच्चों को क्या कुछ करते हुए दिखाया जाता है, क्या कुछ कंज्यूम करते हुए दिखाया जाता है। और आप सामने देखिए समाज में, भाई हम खुद ही कहते हैं कि सिनेमा जो होता है वो समाज का आईना होता है, मतलब कहीं ना कहीं आ, सिनेमा में जो दिखाया जाता है वही समाज में होता है। लेकिन आज के समय में लोग सिनेमा से इतना ज़्यादा प्रेरित होने लगे हैं कि कहीं ना कहीं वो उन चीज़ों को अपनी असल ज़िंदगी में भी डालने लगे हैं। बहरहाल ये चीज़ें यूं ही चलती रहेंगी, इसका कोई प्रमाण तो है नहीं। चीज़ें हो सकता है बदलें आने वाले समय में, पब्लिक इन चीज़ों को समझे, लेकिन तब तक के लिए तो चीज़ें यूं ही चलती रहेंगी और आपको समझना पड़ेगा कि सिनेमा और असलियत में बिल्कुल भी समानता नहीं होती है। और जिस तरीके से अभी कुछ दिनों पहले आ, आलिया भट्ट वाला ऐड सामने आया था जिसमें कि आलिया भट्ट कन्यादान को पता नहीं क्या क्या कहते हुए दिखाई दे रही थी। अब लड़की बोझ होती है और उसको जल्दी उतारना होगा, ये चीज़ें मैंने सिर्फ मूवीज़ में सुनी है, मैंने असलियत में किसी भी लड़की के पिता को ये चीज़ कहते हुए नहीं सुना, क्योंकि असलियत में कोई भी पिता अपनी लड़की को कभी बोझ नहीं मानता, बल्कि वो उसके लिए गर्व महसूस करता है। और यहाँ पर कन्यादान के ऐड में क्या दिखाया गया कि भाई ये लड़कियाँ बोझ हैं। ये चीज़ तो मूवी बनाने वालों ने ही एक नैरेटिव सेट किया है ना, तो फिर आप उसको लेकर इतना आश्वस्त होकर कैसे आप बोल रहे हैं कि भाई ये समाज की बुराई है? तो पहले आप खुद ही किसी चीज़ को प्लांट करो और जब वो चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए तो आप उसी चीज़ को लेकर ढिंडोरा पीटना शुरू कर दो कि देखो भैया हम तो सही चीज़ दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको, हम अपनी मूवीज़ के ज़रिए आपको वो करने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह की चीज़ों को आप किस तरीके से एड्रेस करोगे और किस तरीके से आप इन चीज़ों को जस्टिफाई करोगे, पब्लिक के सामने एक बड़ा सवाल खड़ा हुआ है। अब आपका क्या कहना है इस मामले में, मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।